अस्सलाम वालेकुम students, I am Zainab Fatima, your science teacher. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा कि कलर्स क्या होते हैं, Spectrum के कलर्स कौन-कौन से हैं और वो किस तरह बनते हैं। वेवलेंथ भी पढ़ी, नेचुरली अकरिंग Spectrum मतलब रेनबो भी देखा और लास्ट में हमने क्वेश्चन भी सॉल्व किया that why is the colour of the sky blue. अब हम जाकर देखने लगे हैं कि डिफरेंट कलर्स को अगर मिक्स किया जाए तो क्या आउटपुट होगा हमारे पास। तो आइए शुरू करते हैं। Mixing different colours. All possible colours are made by combining just three colours. हमारे पास जितने भी कलर्स मौजूद हैं इस दुनिया में, उनको सिर्फ तीन कलर्स मिलाकर बनाया गया है। इन कलर्स को कहते हैं Primary colors. ये कौन-कौन से कलर्स हैं? Number one is red, number two is blue and number three is green. अब यहाँ पर आपने एक बात का ख्याल रखना है कि मैं बात कर रही हूँ लाइट्स की। ये वही Light है जो हमने Prism से रिफ्रैक्ट होते हुए देखी। अब हम देख रहे हैं कि तीन लाइट्स को मिलाकर डिफरेंट लाइट्स बन रही हैं। ठीक है, pigments हम बाद में भी पढ़ेंगे, मगर अभी हम सिंपल लाइट्स की बात कर रहे हैं। Colour red light, blue light और ग्रीन Light को मिलाकर हर कलर की Light बनती है। वो कैसे? Combining any two primary colors make three more colors. इन तीन को हम कहते हैं Primary colors. इनको मिलाकर बनते हैं हमारे पास तीन और कलर्स और उनको हम कहेंगे द Secondary colors. वो हैं येलो, सायान एंड मैजेंटा। अब देखते हैं कि ये तीनों कलर्स कैसे बनते हैं। इसका मतलब है combine any two primary colours. तीन Primary colors में से अगर आप किसी दो को मिलाएंगे तो हमारे पास इनमें से कोई ना कोई कलर बन जाएगा। आगे हम टेबल की फॉर्म में करके भी देखेंगे कि कौन सा कलर मिलाकर कौन सा कलर बनता है। अभी आपने ये बात ध्यान में रखनी है कि दो कलर्स को मिलाया जाए तो हमारे पास Secondary कलर बनेगा। तो फिर अगर हम तीनों Primary colors मतलब तीनों लाइट्स को मिलाएंगे तो कौन सी Light बनेगी? White light. White light ही वो Light थी जो कि Prism से क्रॉस होकर Spectrum बना रही थी, मतलब वाइट Light डिफरेंट कलर्स में स्प्रेड हो रही थी। इसका मतलब कि वाइट Light में ये सब कलर्स मौजूद हैं। अब हम देखते हैं आगे जाके कि कलर्ड फिल्टर्स क्या होते हैं।
Colored filters. If you shine a ray of light through a colored filter, some colors are blocked while others pass through. अब हमने ये देखा कि Light कुछ चीज़ों से रिफ्लेक्ट करती है। उसके लिए ज़रूरी था सरफेस का प्लेन होना, पॉलिश्ड होना और रिफ्लेक्टिव होना। रिफ्लेक्टिव होने का क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि वो सब्सटेंस या वो मीडियम या वो सरफेस हमारी Light को एब्जॉर्ब ना करे। एब्जॉर्ब नहीं करेगा तभी Light होगी रिफ्लेक्ट। अब हमने एक और पॉइंट दिमाग में रखना है कि कलर से भी फर्क पड़ता है। वाइट Light में सब कलर्स मौजूद हैं, मगर सरफेस अगर कलर्ड होगा तो कुछ Light की रेज रिफ्लेक्ट करेंगी और कुछ एब्जॉर्ब हो जाएंगी। इसका मतलब हम आने वाली Light जो देख रहे हैं हमारे लिए आम Light है, मगर रिफ्लेक्ट होती हुई Light का कलर डिफरेंट होगा। देखते हैं कैसे। ये आपके सामने एक फिल्टर है जिसको हम कह रहे हैं रेड स्क्रीन। रेड स्क्रीन में से जब Light पास कर रही है तो हम तीन Primary colors को एग्जाम्पल के तौर पर लेंगे, the blue light, the green light and the red light. इन तीनों लाइट्स में से रेड स्क्रीन सिर्फ रेड Light को पास थ्रू होने देगी। यहाँ हम कह सकते हैं रेड फिल्टर सिर्फ रेड Light को ही पास थ्रू होने देगा, बाकी दो लाइट्स मतलब ग्रीन Light और ब्लू Light को एब्जॉर्ब कर लेगा या हम कह सकते हैं ब्लॉक कर देगा। असल में ब्लॉक करने की वजह है एब्जॉर्ब हो जाना। तो अब देखते हैं कि ग्रीन स्क्रीन क्या करेगी। ग्रीन स्क्रीन रेड कलर को और ब्लू कलर को यहीं रोक देगी, मतलब ब्लॉक कर देगी और ग्रीन Light को पास थ्रू होने देगी। इसको याद रखने का बहुत आसान तरीका है। Red filter is letting the red light pass through, green filter is letting the green light pass through. इसका मतलब ये है कि अगर कोई इनका कॉम्बिनेशन होगा, जैसे अगर ब्लू होगा तो वो पहले ब्लू Light को जाने देगा, इन दो लाइट्स को रोक देगा। अगर कोई ऐसा कलर होगा जो इन दोनों का कॉम्बिनेशन होगा तो वो इन दोनों लाइट्स को जाने देगा और जो तीसरी Light होगी उसको ब्लॉक कर देगा। हम इसको और डिटेल में पढ़ते हैं आगे जाके। The light transmission through TV. हमने देखा कि चलो हमें एक Light रिफ्लेक्ट होती हुई नजर आ रही है, मगर जब हम टीवी स्क्रीन देखते हैं या हम मोबाइल फोन्स देखते हैं तो हम ये देखते हैं कि हमें हर तरह की Light नजर आ रही होती है। अब उसके पीछे एक मैकेनिज्म है। जो भी मैन्युफैक्चर करते हैं टीवी स्क्रीन्स को, उन्होंने टीवी स्क्रीन्स को इस तरह से ही बनाया है कि हमारे पास तीनों कलर्स हमें नजर आए और बाकी कलर्स उन तीनों कलर्स का कॉम्बिनेशन होते हैं, तो ऑटोमेटिकली हमें वो भी नजर आ जाते हैं। अब मैं पहले आपके लिए रीड करती हूँ।
The outer screen is coated with thousands of phosphors arranged in a group of three. ये है टीवी की inner screen and this is the outer screen of our television. ये कह रहे हैं that the outer screen, which means this screen, is coated with thousands of phosphors. Phosphors को thousands of phosphors यहाँ पर मौजूद हैं और in a group of three मौजूद हैं। In a group of three. ये दोनों पॉइंट्स आपने याद रखने हैं, the group of three and the phosphorus coating. अब ग्रुप ऑफ थ्री क्यों है? This is because each one is for any primary color. For example red, blue and green. क्योंकि तीन Primary colors होते हैं इसलिए ये अपने आप को ग्रुप ऑफ थ्री में अरेंज कर देते हैं। The inner screen has three electron guns. ये हैं इलेक्ट्रॉन गन्स और ये है आपकी inner screen. One for each colour. ये भी तीन इसीलिए हैं क्योंकि Primary colors हमारे पास तीन हैं। हर इलेक्ट्रॉन गन एक, एक ना एक Primary कलर को टारगेट करती है। The color of the screen depends on which phosphor is being hit. Hit by what? This is electron gun. Electron gun वो होती है जो इलेक्ट्रॉन्स को फेंकती है स्क्रीन की तरफ। ये इलेक्ट्रॉन्स जा रहे हैं स्क्रीन की तरफ। अब कौन सा कलर हमें नजर आएगा डिपेंड करता है कि कौन सी गन कौन से इलेक्ट्रॉन को किस कलर पर हिट करती है। For example this one is for red, whereas this group is for red. तो हमारा रेड कलर इस ग्रुप को हिट करने से हमें नजर आएगा। तब ये इलेक्ट्रॉन गन एक फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन को इस, इसकी तरफ फेंकेगी और जब फेंकेगी तो हमें रेड कलर नजर आएगा। Same is for two and three. दो Primary colors हमारे पास रह गए हैं, ब्लू एंड ग्रीन। ब्लू यहाँ होगा, ग्रीन यहाँ होगा। For example this is blue, this is green. Green will hit a fast moving electron to the group that represents green and blue will hit the group that represents blue. यही वजह है कि एक टाइम पर इतने ज़्यादा फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन्स जब इन ग्रुप्स को हिट करते हैं तो हमें सब कलर्स नज़र आते हैं। अगर हमें इन दोनों का मिक्सचर चाहिए तो यही होगा कि एक टाइम पर दो इलेक्ट्रॉन गन्स दो ग्रुप को हिट करेंगी ताकि वो स्पेसिफिक कलर हमें मिल जाए। हमने अगले लेक्चर में पढ़ना है कि वो स्पेसिफिक कलर किस तरह से बनता है, किसके कॉम्बिनेशन से बनता है। आपने हर चीज़ साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता समझ के आगे बढ़ते जाना है। तो हम लास्ट में चलते हैं और मैं उन pigments का जिनका जिक्र कर रही थी अब उनका कॉम्बिनेशन आपको पढ़ाऊंगी।
Mixing different pigments. पहले हम कर रहे थे लाइट्स को मिक्स, इसीलिए मैंने कहा था focus on the word light. मगर आपको pigments का भी बताना ज़रूरी है क्योंकि हमने पढ़ा कि जब दो लाइट्स कंबाइन करती हैं रेड और ग्रीन तो वो एक और कलर बनाती हैं। हो सकता है कि घर में जब आप एक्सपेरिमेंट करें तो आपके पास लाइट्स ना हो, आपके पास सिंपल कलर्स और पेंट्स या इंक्स मौजूद हों। तो इसीलिए मैं अब आपको पढ़ाऊंगी पिगमेंट, कि pigments को जब कंबाइन किया जाता है तो कैसे कलर्स बनते हैं, और ये कलर स्पेसिफिकली Light जैसे नहीं होते, इनके कॉम्बिनेशंस होते हैं डिफरेंट। तो आइए पढ़ते हैं। Mixing colored pigments. The first question is, what is a pigment? Chemicals that produce colors. कोई भी ऐसी चीज जो कलर प्रोड्यूस कर सके, that is a pigment. Example में we have paint, we have ink, leaves, petals. इसके अलावा भी अगर आप क्रेयॉन्स देखें या आपकी कलर्ड पेंसिल्स देखें और उसमें भी जब आप थोड़ा सा पानी मिक्स करेंगे तो वो भी एक तरह का पिगमेंट ही बनाएगा, मतलब कलर बना देगा। अब आप नॉर्मली घर में एक्सपेरिमेंट करते हुए ऐसे ही कलर्स मिक्स करेंगे और देखें कि किस तरह के कॉम्बिनेशंस बन रहे हैं। तो सबसे पहले आते हैं Primary pigments की तरफ। जिस तरह हमारे पास Light में तीन कलर्स Primary थे, उसी तरह यहाँ पर भी तीन कलर्स Primary होंगे। Number one is red, number two is blue and number three is yellow. तो डिफरेंस आ रहा है थर्ड कलर पे, that is yellow. Light में हमारे पास थर्ड कलर था ग्रीन और pigments में हमारे पास थर्ड कलर है येलो। आपको ये चीजें भूल भी सकती हैं, इसलिए साथ साथ आपने नोट्स बनाने हैं। फिर देखते हैं Secondary pigments क्या होते हैं। इनकी डेफिनेशन हमने अभी फर्स्ट बोर्ड पे पढ़ी कि जब कोई दो Primary colors मिलाए जाते हैं तो बनता है Secondary कलर। अब इन तीन Primary colors में से कौन-कौन से कलर्स हमें मिल रहे हैं, आइए देखते हैं। Number one is magenta. Red को और ब्लू को जब हम कंबाइन करेंगे तो हमारे पास कलर बनेगा magenta. Second is the combination of blue and yellow. जब ब्लू और येलो को कंबाइन किया जाएगा तो हमारे पास बनेगा कलर ग्रीन। अब देखते हैं कि थर्ड कॉम्बिनेशन क्या है। Yellow plus red becomes orange. जब येलो और रेड को मिलाया जाएगा तो हमारे पास बनेगा कलर ऑरेंज। मतलब इन Primary, इन तीन Primary colors के कॉम्बिनेशंस को जब मिक्स किया तो हमारे पास तीन डिफरेंट कलर्स और बन गए। अब अगर हम इन कलर्स को भी मिक्स करते जाएं तो हमारे पास और बहुत ज़्यादा कलर्स बन सकते हैं।
आप अपने घर में मौजूद पेंट्स के साथ या क्रेयॉन्स के साथ ये एक्सपेरिमेंट ज़रूर कीजिएगा, मगर याद रखिएगा कि आप pigments के कलर मिक्स कर रहे हैं, not Light. ठीक है, तो Light के आपने जो कलर कॉम्बिनेशंस हैं वो अलग से याद रखने हैं ताकि नेक्स्ट लेक्चर में आने वाले सब कॉन्सेप्ट्स आपको आराम से समझ आ जाएं। तो अभी के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज़।